ये जो मेरे दाईं ओर पेड़ है ये ताइवान पिंक का पेड़ है और जो मेरे बाईं ओर पेड़ है इलाहाबादी सफ़ेदा का है। इन पर मैंने अब की बार एक एक्सपेरिमेंट किया है और इस प्रयोग का जो रिजल्ट है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। किसान साथियों, अगर मेरे किए गए प्रयोग में आपके यहाँ कोई अंतर मिलता है तो आप उसे अवश्य साझा करें और मेरी बताई गई किसी भी चीज़ को पहली बार में आप पूरे बाग में न अप्लाई करें, यानी पूरे बाग में प्रयोग मत करें। इससे एक मेरे को अब की बार नुकसान हुआ है जो मैं आगे आपसे साझा करूँगा, और आपको नुकसान न हो लेकिन देखें, क्योंकि हमारे यहाँ 50 किलोमीटर के बाद पानी, वाणी और वातावरण बदल जाता है, ज़मीन बदल जाती है, ज़मीन का टेक्सचर बदल जाता है, पानी की तासीर बदल जाती है और वातावरण भी बदल जाता है। इसलिए ये ज़रूरी नहीं है कि जो मेरे यहाँ हो वो पानीपत में भी वही लागू हो। इस चीज़ का बहुत बड़ा ध्यान रखना। अब आइए आते हैं मुख्य। ये मेरे घर के पास है पेड़ जिसे मैंने पिछली बार भी दिखाया था और बहुत अच्छा पेड़ है ये, करीब तीन साल का हो गया और मैंने घर के सामने होने की वजह से मैंने इसको बोना रखा है। अब मैं इसको बताता हूँ कि क्या प्रयोग जो मैंने किया वो दिखाता हूँ आपको कि इसकी मैंने बहुत गहरी कटिंग फरवरी में की थी। ये देखिए यहाँ से, ये यहाँ से कितनी मोटी इसकी शाखाएं काटी थी, बहुत छोटा कर दिया था। ये इतना बड़ा पेड़ था तो मैंने इसको बहुत गहरी कटिंग की थी। ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ से काटा, यहाँ से काटा इसको, और ये सब नई शाखाएं निकली। अगर मैं इसको नहीं काटता तो ये पेड़ लगभग इत-, इतना बड़ा अब तक हो चुका होता। तो मैंने क्या एक्सपेरिमेंट किया, उसमें मेरे दो उद्देश्य थे। पहला उद्देश्य ये था कि हमें पेड़ को बहुत बड़ा नहीं होने देना है, और दूसरा उद्देश्य ये था कि मुझे इसमें सर्दी की फसल मिले। तो मैंने क्या सोचा कि जब हम इसको फरवरी में कटिंग करते हैं तो जो अम्बिया बहार की फसल आती है आजकल वो बहुत अधिक आती है। तो मैंने इसकी गहरी कटिंग करी और जब गहरी कटिंग की और इसमें स्प्रे वगैरह किया, जैसे तेरह, तेरह जीरो पैंतालीस का थोड़ा सा पत्ते बड़े हों, डंडियाँ बड़ी हों, तो इसमें फल नाम मात्र के आए। फल आए कोई दो चार ही फल आए। देखिए जैसे ये फल है, ये, ये तीन चार फल है, तो ये इलाहाबादी सफ़ेदा का पेड़ है। ये देखिए ये फल है इसमें, ये फल है और ये फल है, ये बरसात के फल है। अब मैंने क्या किया कि जून आते आते मैं देखता रहा कि मैंने कहा फल आए हैं तो इसमें नुकसान भी होगा मेरे को।
तो मैंने इसको 15 जून को मैं नागपुर गया था, तो उससे शायद एक हफ्ता पहले मैंने इसमें एक कटिंग और की। ये ध्यान रहे कि अधिकतम पौधों की कटिंग 15 से 20 जून तक हो जानी चाहिए सर्दियों की फसल के लिए, और वो पहली मई से शुरू हो जाती है और वो इस चीज़ पर आधारित होती है कि आपके यहाँ पानी की क्या व्यवस्था है और आपके यहाँ पर जो है उसमें ज़मीन कैसी है, टेम्परेचर कितना है। ये कई फैक्टर होते हैं। ऐसा नहीं होता है कि राजस्थान में भी आप जो है ना मई में कर दो या जून में कर दो और मेरे यहाँ भी कर दो और दोनों बराबर चल पड़ेंगे, क्योंकि उसका संबंध ये भी होता है आपके यहाँ बारिश कब होने वाली है। चलिए छोड़िए, ये अलग बात है, मैं एक दूसरी वीडियो में करूँगा। अब जो जून के आसपास मैंने कटिंग की, ये वाली कटिंग की थी यहाँ से, ये देखिए, इससे जो फरवरी में कटिंग की थी यहाँ की थी, ये शाखा निकली और ये दो शाखाएं निकली। इस शाखा को मैंने यहाँ से काट दिया। लगभग आप देखिए ये छः सात इंच होगी, छः इंच। पौधे की वृद्धि नहीं हुई, लेकिन यहाँ काटने से एक दो तीन ये शाखाएं निकली और दो शाखाओं पर फल आए, ये देखिए, और फल वही गुच्छे में तीन तीन के में आते हैं। इसी प्रकार देखिए आप इस पौधे पर कितने फल आए हैं। ये मेरी सर्दियों की फसल है, ये देखिए खूब फल आए हुए हैं इसमें। ये देखिए इधर देखिए पूरा भरा हुआ है ये। ये ज़रूरी नहीं है कि प्रत्येक आपको जो है ना प्रत्येक शाखा पर फल आएगा। इन शाखाओं को आप इसे जो हम थिनिंग बोलते हैं उसे करने के लिए कुछ शाखाएं हटा भी सकते हैं। पौधे में प्रचुर हवाई हवा का प्रवाह होगा, अच्छी धूप मिलेगी, रोग नहीं आएगा इससे भी। तो कुछ शाखाएं आप जिन पर फ्लावर नहीं है उन्हें यहाँ से हटा सकते हैं। तो ये देखिए इस वक्त ये पौधा पूरा फूलों से भरा हुआ है। ये मेरे सर्दियों के अमरूद हैं और ये मेरे बरसात के अमरूद हैं। तो किसान साथियों, जो लोग High density यानी 10 बाई 10 पर लगाते हैं या आपके उस पर 12 बाई 12 पर लगाते हैं, इससे अधिक नहीं, 10 बाई 10 या 12 बाई 12 पर, और वो सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं, तो आपको उनके बीच प्रॉपर दूरी रहे, इसके लिए फरवरी में गहरी कटिंग करिए और एक स्प्रे सही तरीके से करिए कि वहाँ पर शाखाओं की वृद्धि हो। शाखाओं की वृद्धि का मतलब यह है कि जब वो शाखा काटें जहाँ से, वो पक चुकी हो, पकी हुई शाखा से ही निकलेंगे, कच्ची से नहीं निकलेंगे, और निकलेंगे भी तो टूट जाएंगे। तो वो शाखा निकल रहे और जून में जब नई शाखाएं निकलेंगे तो आपको देखिए पहली दूसरी तीसरी पत्ती पर ही फूल मिलेगा आपको, ये फूल मिलेगा। ये मेरा प्रयोग मैंने दो पौधों पर किया था, इस पर और इस वाले पर। आइए दो अब बात करते हैं ताइवान पिंक की।
किसान साथियों, ये पेड़ बहुत बड़ा था और मैंने इसको भी यही काम किया कि आप ये देखिए, यहाँ से मैंने बहुत गहरी कटिंग की थी इसकी। ये देखिए, यहाँ से कटिंग की थी, ये कटिंग की थी, ये की थी, यहाँ से की थी। ये सब कटिंग जो है ना मेरी फरवरी की कटिंग है। हाँ, ये कटिंग है, ये कटिंग है। देखिए कितनी मोटी डंडी कटिंग। मैंने पौधे को बोना कर दिया, अदरवाइज ये पौधा भी इतना बड़ा हो जाता और इतना सघन होता कि आप देख नहीं सकते। परिणाम क्या हुआ? परिणाम वही हुआ कि ये देखिए, ये बरसात के फल हैं, इसमें कुछ फल हैं, कोई 10-12 पेड़ फल होंगे। ये देखिए, अभी मैं इन्हें बस पकने के लिए ये तैयार हैं। ये देखिए कितने बड़े-बड़े, कितने सुंदर फल हैं, क्या है आप ये देखिए। अब इसको भी मैंने यही किया कि जब मैंने ये कटिंग की थी यहाँ पर, ये वाली, तो ये शाखा निकली और ये शाखा निकली, ये शाखा निकली और ये निकली। अब मैंने इसको यहाँ से काट दिया। इसकी शाखा थोड़ी पतली होती है, ये देखिए लगभग 4 इंच पर काट दिया। जब इसे काट दिया, 1 2 3, ये शाखाएं निकली और, और देखिए इस शाखा पर, इस पर 2 पर, और इसी प्रकार ये शाखा काटी तो यहाँ पर सभी शाखाओं पे अगर आप देखेंगे तो जितना फल इस पर आया हुआ है, ये देखिए, ये सर्दियों का अभी भी फूल खिल रहे हैं। ये पौधा इन्हें संभाल भी नहीं पाएगा। उद्देश्य केवल एक था कि जो High density होते हैं बहुत बढ़ जाते हैं, अगर हम उनकी कटिंग बहुत पास से करेंगे फरवरी में तो हमें बरसात का फल मिलेगा, और हमें बरसात का फल नहीं लेना है और पौधों को बहुत अधिक मिलने भी नहीं देना है। इन दो उद्देश्यों को ध्यान में रखकर आप फरवरी में गहरी कटिंग करिए, और ये करिए करीब 15 फरवरी के आसपास। और कटिंग करने के बाद उस समय इसकी कैनोपी में अच्छी तरह खाद लगाइए। जब खाद लगाएंगे तो जैसे ही कलियां निकलना शुरू होंगी, आप एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का एक फंगीसाइड मिलाइए, एक कोई इंसेक्टिसाइड मिलाइए, चूँकि जैसे ही छोटे पत्ते निकलने शुरू होते हैं उन्हें इंसेक्ट खाता है। जो भी आप प्रयोग करते हैं, आप जैविक करते हैं तो जैविक का इंसेक्टिसाइड मिलाइए, और अगर आप, अ, रासायनिक करते हैं रासायनिक का मिलाइए, स्प्रे करिए। तेरह जीरो पैंतालीस क्या करता है कि बड़ी थोड़ी, अ, उसमें बढ़वार के लिए काम करता है, जो नाइट्रोजन है उसका काम करता है, तो वो बढ़ेंगी आपकी। और जून आते आते जो आपकी टहनी होगी, जो पक जाएगी, उसे काट दीजिए और फिर आपका पौधा।
यहाँ पर ये बात।
ये बात ध्यान रखने की है कि ये मैंने केवल दो वैरायटी के लिए बताया है, मैंने किसी तीसरी वैरायटी पर ये प्रयोग नहीं किया है। ये था मेरा प्रयोग के सघन पद्धति में आप बरसात की फसल रोक, रोककर सर्दियों की फसल किस प्रकार लेंगे। आप भी कुछ पौधों पर, एक लाइन पर, 10 पौधों पर, 5 पौधों पर करके देखिए और उस प्रयोग को साझा करिए। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।